चलो अब मैं आप लोगों को यहाँ पे बता देता हूँ तीन नंबर के क्वेश्चन में क्या-क्या देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो मोस्ट आईएमपी है, जिस हिसाब से आ, आपके सामाजिक विज्ञान में आया था उसी हिसाब से मैं पूरा आईएमपी बताया हूँ। जिन लोगों ने मेरे आईएमपी वाला प्रश्न पत्र जो मॉडल सेट था वो चारों का चारों उन्हें मैंने प्रोवाइड किया था, और वहाँ पे अगर आप लोगों ने पेपर देखा होगा या मैच किए होंगे, नहीं किए तो अपना पेपर दोबारा मैच करके देखना। तीन, आ, तीन नंबर, चार नंबर, पाँच नंबर, छः नंबर के सारे क्वेश्चन फंसे थे, बस एक नंबर दो नंबर का मॉडल पेपर से नहीं आया था। लेकिन इसीलिए मैंने आपको पहले से आ, जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न है वो अलग से मैंने पहले ही प्रोवाइड कराया था, इसीलिए, ठीक है। तो इसी हिसाब से अगर आप देखते हो ना तो सारे क्वेश्चन मेरे फंसे थे और आईएमपी प्रश्न पत्र भी मैंने प्रोवाइड किया था। तो जो जो चीज़ मैंने बताया था वहाँ पे हंड्रेड प्रतिशत क्वेश्चन अटेम्प्ट हुए हैं। और इस बार भी जो मॉडल पेपर के हिसाब से, ठीक है, जो मेरे पास मॉडल पेपर है उसमें कुछ क्वेश्चन है तो सामाजिक विज्ञान में फंसा था, तो इसी आधार पे मैं सामाजिक विज्ञान के आधार बेस पर यहाँ पे आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ, ठीक है। लेकिन आईएमपी सूची भी मेरे पास है। आईएमपी सूची क्या है, ज़्यादा अच्छा है कि अगर आईएमपी सूची पढ़ते हो तो और अच्छा, अच्छा आने के ज़्यादा चांसेस है। अगर आपके पास समय है तो ज़रूर पढ़ना उसको, क्योंकि मैंने पहले ही प्रोवाइड करा दिया था एक दो महीना पहले से ही, और उनके जिन लोगों ने तैयारी पहले से कर ली है ना उनको कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि उनके तो पूरे में पूरे नंबर बन रहे हैं, ठीक है। और जो लोग आईएमपी सूची को नहीं पढ़े, फिलहाल यहाँ पे पढ़े, तो यहाँ भी जो बता रहे हैं वो भी एकदम हंड्रेड प्रतिशत है, यहाँ से भी क्वेश्चन अटेम्प्ट होंगे। लेकिन आईएमपी सूची वाले वाले अगर पढ़े हैं वहाँ पे तो वो तो पहले से तैयार कर लिए हैं सारे चीज़ों को। और फिलहाल यहाँ पे अगर देखा जाए तो यहाँ पे तीन नंबर क्वेश्चन, ठीक है, जितना भी मैं बता रहा हूँ इसमें से थोड़ा सा रिस्क चीज़ है। फिलहाल मैं तीन नंबर क्वेश्चन जिस हिसाब से सामाजिक विज्ञान में आया था उसी हिसाब से मैं बता रहा हूँ, तो थोड़ा सा रिस्क है, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगा इस वीडियो के नीचे में लिंक लगा है, ठीक है, part one, part two, part three का, उसमें पूरा आईएमपी की सूची लगा हुआ है कि क्या-क्या क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले हैं, वो सारे क्वेश्चन वहाँ पे है। क्योंकि सामाजिक विज्ञान में आईएमपी सूची से पूरा फंसा था, तो उसी आधार पे मैंने यहाँ पे आपको प्रोवाइड कराया है, और आईएमपी से भी आया है और साथ ही साथ मॉडल पेपर से भी आया है। तो मैं मॉडल पेपर और आईएमपी दोनों के तर्ज पर आपको यहाँ पे क्वेश्चन बता रहा हूँ। और इस बार भी आपके जो एग्जाम होगा, ठीक है, दस मार्च वाला, उसमें भी फंसेगा ही फंसेगा, ठीक है। मैं आपको पेपर भी दिखा दूंगा आया है या नहीं आया है, पहले आप लोग देख लेना, ठीक है। चलो तो शुरू करते हैं। तो तीन नंबर क्वेश्चन में आपको क्या-क्या देखने को मिल सकता है ये मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखो तीन नंबर क्वेश्चन में सातवां नंबर है, फ़ारेनहाइट तापमापी का चित्र बनाकर उच्चतम व निम्नतम पाठ पाठ्यांक को दर्शाइए, ठीक है। तो उच्चतम और निम्नतम पाठ्यांक को दर्शाना है यहाँ पे। तो यहाँ पे देखो फ़ारेनहाइट का यहाँ पे तापमापी का चित्र बना है, ठीक है, चित्र बनाना इसी तरह से। और यहाँ पे देखो सैंतीस फ़ारेनहाइट है, फिर छियानवे दशमलव छः जो है वो मध्य पॉइंट है, और दो सौ बारह जो है वो हाई पॉइंट है। तो इस तरह से आपको चित्र बना के इसे दर्शाना है। इसके बाद आठवां प्रश्न है, गोली दर्पण की वक्रता त्रिज्या तथा फोकस दूरी में संबंध लिखिए, ठीक है। तो संबंध लिखना है तो देखो फोकस दूरी क्या होता है, तो देखो फोकस दूरी है गोली दर्पण के ध्रुव और मुख्य फोकस के बीच की दूरी को फोकस दूरी कहते हैं। यहाँ पे वक्रता त्रिज्या है, वक्रता त्रिज्या किसे कहते हैं? दर्पण के ध्रुव से वक्रता केंद्र तक की दूरी को वक्रता त्रिज्या कहते हैं। यहाँ पे मैं आपको समझा के भी बता रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि छोटा पॉइंट है, ज़्यादा समय भी नहीं लगेगा। फिर इन दोनों में संबंध बताना है, तो संबंध को, संबंध के लिए आप पढ़ सकते हैं। एफ जो है वो क्या है, फोकस दूरी है यहाँ पे, ठीक है, फोकस दूरी वक्रता त्रिज्या आर अपान टू, आप इस तरह से करोगे तो यहाँ पे देखो आर वक्रता त्रिज्या है और एफ जो है फोकस दूरी, तो इस तरह से आपको बनाने है। इसके बाद नौवां प्रश्न देखो, चुंबक के तीन प्रमुख गुण लिखे, तीन प्रमुख गुण लिखना है। पहला गुण देखो, स्वतंत्र चुंबक सदैव उत्तर दक्षिण दिशा में दिशा, दिशा में उड़ता है, सॉरी ठहरता है। इसके बाद दूसरा है उत्तर दक, उत्तर उत्तर व दक्षिण दक्षिण ध्रुव के एक दूसरे को प्रतिकर्षित करता है। फिर तीसरा पॉइंट में क्या लिखोगे, तीसरा पॉइंट है उत्तर दक्षिण ध्रुव के एक दूसरे को आकर्षित करता है, ये इसका आंसर होगा। फिर टेंथवा मतलब जो दसवां क्वेश्चन है उसको देखो, अनुवांशिकी के जनक कौन है, अनुवांशिकता के तीन नियमों को लिखे। तो अनुवांशिकी के जनक के आपको पता होगा, ठीक है, एक नंबर क्वेश्चन में आ सकता है। जॉन ज, जो जनक है वो है जॉन ग्रेगर है, ठीक है, जॉन ग्रेगर मेंडल है, ये एक नंबर के क्वेश्चन के लायक है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे देखो प्रभावित करने वाले कारक क्या क्या है, तो यहाँ पे प्रभावित का नियम है, ठीक है, पृथक्करण का नियम है और स्वतंत्रता अपव्यूहन का नियम है। इसमें ज़्यादा आपको नहीं लिखना है, इसमें से थोड़ा थोड़ा टॉपिक एक एक दो दो लाइन यहाँ से याद कर लेना, क्योंकि तीन नंबर क्वेश्चन है उसी हिसाब से आपको लिखने हैं, ठीक है, तीनों पॉइंट में थोड़े थोड़े। तो यहाँ से आप इसको अच्छे से देख लेना। चलो आगे देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है सेल्सियस तापमापी का चित्र बनाकर निम्नतम व उच्चतम बिंदु को दर्शाइए, ठीक है। इस बार सेल्सियस का बनाना है, चित्र तो सेम रहेगा लेकिन आपको दर्शाना कैसे है, जीरो से सैंतीस, ठीक है, मध्य पॉइंट यहाँ पे सैंतीस के बाद यहाँ पे हंड्रेड सेल्सियस, तो इस तरह से आपको दर्शाते जाना है, पूरे पॉइंट को लिखने की जरूरत नहीं है। इसके बाद है स्नेल का नियम क्या है, स्नेल का नियम क्या है, तो देखो इसे पूरा बताने की जरूरत नहीं, यहाँ पे देखो म्यू है, ठीक है, म्यू बराबर sine I upon sine R, जहाँ आई आपतन कोण और आर अपवर्तन कोण है, ठीक है, तो ये इसका आंसर है। यहाँ पे पूरा देख लेना आप लोग। तो ये नीचे वाला जो बना है ना, ये सॉल्यूशन सूत्र है, ठीक है, ये मतलब सूत्र है। तो इस सूत्र को अगर याद रखते हो तो आपको आसानी से स्नेल का नियम आपसे बन जाएगा, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। इसके बाद है फ्लेमिंग का बाएं हाथ का नियम लिखिए। तो फ्लेमिंग का बाएं हाथ का नियम देखो कैसे लिखा है, तो यहाँ पे आप चित्र बनाना, थोड़ा सा यहाँ पे लिखना है और बल का दिशा और चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, धारा की दिशा आप लोग यहाँ पे ले लेना, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। इसके बाद है प्रभावी एवं अप्रभावी लक्षण से क्या समझते हैं, ठीक है। तो प्रभावी अप्रभावी लक्षण में आपको अंतर बता देना है। तो यहाँ पे देखो संक्रमण के पश्चात प्रथम पीढ़ी में जो लक्षण दिखाई देते हैं उन्हें प्रभावी लक्षण कहते हैं। अप्रभावी लक्षण संक्रमण के पश्चात प्रथम पीढ़ी में जो लक्षण दिखाई नहीं देते उन्हें अप्रभावी लक्षण कहते हैं। तो इस तरह से आपको आंसर लिखने हैं। इसके बाद अगला दिखाता हूँ मैं आपको यहाँ पे, ठीक है, केल्विन तापमापी, ठीक है, केल्विन तापमापी देख लो, ये भी इंपॉर्टेंट है। केल्विन तापमापी को कैसे बनाओगे, तो यहाँ पे देखो केल्विन जो तापमापी है यहाँ पे दो सौ तिहत्तर, ठीक है, दो सौ तिहत्तर है, यहाँ पे पॉइंट जो बारह है, बारह जो दिया है ना उसको अलग भी कर सकते हैं, ठीक है। तो दो सौ तिहत्तर, दो सौ तिहत्तर के बाद यहाँ पे तीन सौ तिहत्तर, देखो शुरू वाला जो है यहाँ पे फेरा, यहाँ पे केल्विन कैसे लिखोगे, दो सौ तिहत्तर लिखोगे केल्विन और तीन सौ तिहत्तर केल्विन लिखोगे, और बीच में है दो सौ सोलह जो भी अंक डाल सकते हो, दो सौ सोलह, दो सौ सत्रह, दो सौ अट्ठाईस, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। ये मध्य पॉइंट के रूप में भी है, या फिर आप बता सकते हो कि हाँ ये घटते से बढ़ते हैं इस तरह से। तो यहाँ पे जो लिखा है ना दो सौ तिहत्तर बारह, ऐसे में याद करने में दिक्कत होगा, तो दो सौ तिहत्तर केल्विन लिखना, तीन सौ तिहत्तर केल्विन लिखना और दो सौ, तीन सौ सोलह, दो, तीन सौ सोलह, फिर तीन सौ, ऐसे केल्विन भी बीच में डाल सकते हो, ठीक है। उसके पूरे नंबर आपको मिलेगा, कोई भी नंबर नहीं काटेगा वो। इसके बाद है आठवां क्वेश्चन, देखो उत्तल एवं अवतल दर्पण में कोई तीन अंतर लिखिए, ठीक है। तो उत्तल दर्पण, अवतल दर्पण, तो यहाँ पे तीन अंतर दिए हुए हैं, ठीक है, आप इसकी अच्छे से तैयारी कर लेना। फिर है फ्यूज क्या है या किस पदार्थ का बना होता है, तो फ्यूज दो, फ्यूज जो होता है वो तांबा, टीन, सीसा का बना होता है, ठीक है। इसका जो गलनांक होता है वो बहुत कम होता है, ठीक है। दो चीज़ तो बता दिया हूँ, इसके बाद बाकी और चीज़ दिया हुआ तो यहाँ पे थोड़ा सा पढ़ लेना है तीन नंबर के हिसाब से, बाकी जितना पूछा था वो एक लाइन में कवर हो गया है। इसके बाद है मनुष्य के लिंग निर्धारण प्रक्रिया का वर्णन कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो तेईस जोड़े गुणसूत्र होते हैं, ठीक है, इसमें से बाईस जोड़े एक समान होते हैं जिन्हें ऑटोसोम्स कहते हैं। तेईस जोड़े, तेईस, तेईसवां जोड़ा अन्यों से भिन्न होता है, इसे लिंग गुणसूत्र कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देख लेना, इसका भी आंसर बहुत ही आसान क्वेश्चन है, तीन नंबर के क्वेश्चन में यहाँ से आएंगे, ठीक है। आगे दिखाता हूँ मैं उसके बाद यहाँ पे डॉक्टरी तापमापी के बल्ब के ठीक, एक सेकंड ना, साफ नहीं दिखाई दे रहा, हाँ ठीक ऊपर केस, केस नली में कुछ संकीर्णन क्यों करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इसका आंसर देख सकते हो, यहाँ भी इसका आंसर लगा है। उसके बाद है अपवर्तनांक क्या है, इसका मात्रक लिखिए। तो अपवर्तनांक क्या है इसका भी देख सकते हो। जब एक वर्णिक प्रकाश किरण एक समागी माध्यम से दूसरे समागी माध्यम में प्रवेश करता है तो आपतन कोण की ज्या, जिसे हम कहते हैं, चलो आपतन कोण की ज्या ही लिख लो अभी, ठीक है, तथा अपवर्तन कोण की ज्या में एक निश्चित अनुपात है, अनुपात होता है। इस अनुपात को पहले माध्यम से सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक कहते हैं, इसे म्यू से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। इसके बाद नौवां प्रश्न देखो क्या है, विद्युत परिपथ प्रयोग करते समय कोई तीन सावधानी बताइए। तो तीन सावधानी आपको बताना है, तो यहाँ पे देख सकते हो, ये तो अपने हिसाब से भी लिख सकते हो विद्युत परिपथ के बारे में अगर जानते हो तो, ठीक है। चलो आगे देखते हैं, अपूर्ण प्रभावित प्रभाविता को सचित्र कीजिए, तो ठीक है, अपूर्ण प्रभाविता को सचित्र आपको बताना है, तो इस तरह से आपको बनाने हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप देख लेना यहाँ पे ये सभी के सभी क्वेश्चन जितने भी मैंने बताया ये सब के सब मोस्ट आईएमपी है। और आपको मैं सजेस्ट करूंगा कि मैंने आईएमपी भी प्रोवाइड किया है, तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आईएमपी वाला है, परीक्षा बोध में मैंने पूरा टिक करा दिया है, वहीं से क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। तो आप अच्छे से तैयार करना, इस बार भी आपके पूरे में पूरे क्वेश्चन फंसने के चांसेस है, ठीक है। तो इसलिए मैं आपको यहाँ पे प्रोवाइड करा रहा हूँ।